Hello friends, welcome to the Chitra Science Hub. Today we will discuss about fermentation of carbohydrates. अब सबसे पहले देखते हैं FERMENTATION क्या है। FERMENTATION एक एनर्जी यील्डिंग प्रोसेस है जिसमें एनर्जी रिलीज होती है, जिसमें degradation product of organic substrate, जो सबस्ट्रेट का हम ऑक्सीडेशन करते हैं उसी की जो बाई प्रोडक्ट है, जो आपकी इंटरमीडिएट्स हैं उस पाथवे में, वही आपके इलेक्ट्रॉन डोनर होती हैं और वही इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होती हैं। कैसे, अब एग्जांपल देखिए, जैसे ग्लूकोज का कैटाबॉलिज्म होता है पायरुवेट में इन ग्लाइकोलाइसिस, इसमें आपकी एनएडीएच जो है वो बनती है। एनएडी यहाँ पर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है। अब ये जो एनएडीएच बना पायरुवेट से जब हम इथेनॉल बनाते हैं या लैक्टेट बनाते हैं, ये एनएडीएच जो है, जो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर था, यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन डोनर हो गया। तो इस जो पाथवे की है यहाँ तक जो ग्लूकोज से पायरुवेट बना, इस पाथवे में जो इंटरमीडिएट्स हैं जैसे ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट है, ये यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डोनर हुआ और ये जो पायरुवेट बना ये यहाँ पर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर हो गया। तो FERMENTATION वो एनर्जी यील्डिंग प्रोसेस है जिसमें एक ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट की जो डिग्रेडेशन प्रोडक्ट्स हैं, ये बीच के इंटरमीडिएट्स हैं, they serve as both electron donor and acceptor. अब जो है आपके FERMENTATION की ज़रूरत क्यों पड़ी? अगर ऑक्सीजन एब्सेंट हो, एरोबिक, एरोबिक रेस्पिरेशन में तो आपका लास्ट में एक्सेप्टर जो होता है वो ऑक्सीजन होता है और ऑक्सीजन का रिडक्शन पानी में होता है। लेकिन अगर आपकी ऑक्सीजन एब्सेंट हो तो यहाँ पर ये जो एनएडीएच जनरेट हुए आपके ग्लाइकोलाइसिस में, इनका ऑक्सीडेशन नहीं होगा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में। अब इनका अगर ऑक्सीडेशन नहीं होगा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में तो फर्दर आपकी ग्लाइकोलाइसिस चलाने के लिए एनएडी पॉजिटिव अवेलेबल नहीं होगा। अब जब एनएडी पॉजिटिव अवेलेबल नहीं होगा तो आपका जो ग्लाइकोलाइटिक पाथवे है वो नहीं चल पाएगा। अब FERMENTATION में क्या है, ये जो आपके एनएडीएच बने, इन एनएडीएच का वापस ऑक्सीडेशन होके एनएडी पॉजिटिव जनरेट हो जाती है, तो आपका जो ग्लाइकोलाइटिक पाथवे है वो कंटिन्यू होता है। तो FERMENTATION में जो है, जो आपके एनएडीएच बने हैं उनका ऑक्सीडेशन होता है और एरोबिक रेस्पिरेशन में ये ऑक्सीडेशन इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में होता है। अब जो FERMENTATION होता है कार्बोहाइड्रेट्स में तो बहुत सारी प्रोडक्ट बनती हैं कि अलग-अलग बैक्टीरिया में आपकी अलग-अलग प्रोडक्ट्स बनती हैं। तो आपकी कितनी तरह की प्रोडक्ट्स हैं जो FERMENTATION में बनती हैं, जैसे कि लैक्टेट है, फॉर्मेट है, एसीटोन है, सक्सीनेट है, एसीटेट है, इथेनॉल है। इतनी तरह की प्रोडक्ट्स जो है FERMENTATION में बनती हैं। अब कितनी तरह का FERMENTATION होता है, आपकी जो एंड प्रोडक्ट्स बनी इतनी सारी, उसमें किसी भी एक FERMENTATION पाथवे में डोमिनेट प्रोडक्ट जो होती है उसी के बेस पर हम FERMENTATION का नाम देते हैं। जैसे कि Alcoholic fermentation में डोमिनेट जो प्रोडक्ट है वो अल्कोहल होती है, लैक्टिक एसिड में लैक्टिक एसिड होती है, लैक्टेट कहते हैं। Propionic acid bacteria ferment sorry propionic acid fermentation में प्रोपियोनिक एसिड होती है। ये मेनली प्रोपियोनिक बैक्टीरियम जो है, प्रोपियोनी बैक्टीरियम जो जेनरा है, इसकी स्पीशीज़ जो है उनके अंदर ये FERMENTATION चलता है और ये FERMENTATION यूज़ होता है स्विस टाइप की चीज़ बनाने में और विटामिन बी ट्वेल्व के प्रोडक्शन में। फॉर्मिक एसिड प्रोडक्शन दो तरह का होता है, एक मिक्स्ड एसिड FERMENTATION और एक butanediol fermentation. Mixed acid fermentation में आपकी कई तरह के एसिड्स बनती है और ये मेनली FERMENTATION जो कैरी आउट होता है वो फैकल्टेटिव एनारोब्स इन्हें कैरी करते हैं और इसमें आपकी एंटीरोबैक्टीरियसी के मेंबर्स आते हैं जैसे कि आपकी E coli, Salmonella, Shigella, Proteus etcetera. Butanediol fermentation जो है वो एंटीरोबैक्टर, इरवेनिया, क्लेबशेला, सिरेशिया ये बैक्टीरिया कैरी आउट करते हैं और इसमें एंड प्रोडक्ट ब्यूटेन डायोल बनती है। और ये FERMENTATION मेनली यूज़ होता है फार्मास्यूटिकल यानी कि दवाइयाँ बनाने की फैक्ट्री में, कॉस्मेटिक्स, लोशंस, ऑइंटमेंट और एंटी परसिप्टेंट। एंटी परसिप्टेंट होते हैं जो आपके पसीने को रोकते हैं यानी कि ड्यूज जो आपके होते हैं। Butyric acid fermentation, butyric acid fermentation mainly Clostridium species के बैक्टीरिया जो है वो कैरी आउट करते हैं और butyric acid fermentation mainly use होता है कि जो आपके फूड फ्लेवर है जिनमें बटर लाइक हमें फ्लेवर देना हो वहाँ पर ये FERMENTATION यूज़ होता है। लास्ट है आपका acetic acid fermentation. इसे मेनली एसिटोबैक्टर ग्लूकोनोबैक्टर जेनरा के बैक्टीरिया कैटलाई फॉलो करते हैं। इन बैक्टीरिया के अंदर ही FERMENTATION मेनली होता है। ये FERMENTATION कहाँ यूज़ होता है? विनेगर प्रोडक्शन में, जिसे हम सिरका कहते हैं, कोको बनाने में कोको बीन से, एस्कॉर्बिक एसिड और टार्टरिक एसिड बनाने में ये FERMENTATION यूज़ होता है। अब हम डिटेल में देखते हैं दो FERMENTATION, Alcoholic और lactic acid fermentation. Alcoholic fermentation में क्या है? मेनली ईस्ट और कुछ बैक्टीरिया शुगर को मेटाबोलाइज करके इथेनॉल और सी ओ टू बनाते हैं। तो alcoholic fermentation में मेन प्रोडक्ट इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड होती है। ये FERMENTATION बेसिस है Alcoholic इंडस्ट्री का और बेकिंग इंडस्ट्री का। Alcoholic बेवरेजेस में वाइन और बियर बनाने में ये FERMENTATION यूज़ होता है और बेकिंग इंडस्ट्री में जो आपका डफ है, जो ब्रेड बनाने में जो आपका डफ यूज़ होता है, उसकी जो राइजनिंग की जाती है वो सी ओ टू से की जाती है और वो सी ओ टू इस FERMENTATION से मिलती है। अब alcoholic fermentation के दो स्टेप में आपका ये FERMENTATION कंप्लीट होता है। पहले वाले में पायरुवेट का ऑक्सी, जो हमें पायरुवेट मिलता है ग्लूकोज के ऑक्सीडेशन से फ्रॉम ई एम पी पाथवे, वो डीकार्बोक्सिलेट बन, होके बनाता है एसिटल्डिहाइड। डीकार्बोक्सिलेशन में क्या है, सी ओ टू रिलीज होता है और जो एंजाइम होता है वो है आपका पायरुवेट डीकार्बोक्सिलेज। ये जो एसिटल्डिहाइड बनता है, फिर इस एसिटल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन होता है, सॉरी रिडक्शन होता है और एन ए डी एच का ऑक्सीडेशन होता है। एंजाइम यूज होता है अल्कोहल डिहाइड्रोजनेज और आपका बनता है इथेनॉल। तो इस FERMENTATION में पायरुवेट के मेटाबॉलिज्म से एक तो कार्बोहाइड्रेट बनती है और एक आपका इथेनॉल बनता है।
एनर्जी यील्ड अगर हम देखें कि FERMENTATION से हमें कितनी एनर्जी मिलती है, तो ईएमपी पाथवे में जब ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म होता है पायरुवेट से तो नेट टू, टू एटीपी का यहाँ पर जनरेशन होता है। जो एनएडीएच बनते हैं वो FERMENTATION में यूज़ हो जाते हैं, तो वापस एनएडीएच का ऑक्सीडेशन हो जाता है एनएडी पॉजिटिव में। अब ईडी पाथवे में देखें, क्योंकि बैक्टीरिया के अंदर दोनों पाथवे होते हैं, ईएमपी भी ईडी भी, तो अगर ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म ईडी पाथवे से होता है तो ग्लूकोज से जो पायरुवेट बनता है यहाँ पर नेट गेन एक एटीपी का होता है। तो अगर FERMENTATION में पहले ग्लूकोज से पायरुवेट ईएमपी पाथवे से बनता है तो हमें दो एटीपी मिलेंगी, और अगर ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म पायरुवेट में ईडी पाथवे से मिलता है और उसके बाद FERMENTATION होता है तो नेट गेन एक एटीपी का होता है। तो Alcoholic fermentation में एटीपी का यील्ड जो है या तो वन एटीपी मॉलिक्यूल होता है अगर उसका मेटाबॉलिज्म ईडी पाथवे से होगा, टू मॉलिक्यूल ऑफ एटीपी तब मिलेंगे अगर हम ग्लूकोज से पायरुवेट ईएमपी पाथवे से बनाएं। तो नेट रिएक्शंस अगर हम देखें, ग्लूकोज प्लस दो एटीपी यूज़ करेंगे, बनेंगे दो इथेनॉल, दो सीओ टू, दो एटीपी। इस वाले पाथवे में जो है ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म ईएमपी पाथवे से हो रहा है। अब देखते हैं lactic acid fermentation. Lactic acid fermentation में क्या है, शुगर का मेटाबॉलिज्म जो है वो लैक्टिक एसिड में होता है। ये आपका FERMENTATION किस बैक्टीरिया में होता है, स्ट्रेप्टोकोकस है, लैक्टोबैसिलस है, ल्यूकोनोस्टॉक है और एंट्रिक बैक्टीरिया है। कुछ फंजाई में भी होता है, एल्गी में भी होता है, प्रोटोजोआ में, और एनिमल्स में ये स्केलेटल मसल्स में होता है, जहां आपकी जब एक्सटेंसिव एक्सरसाइज आप करते हो तो ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। जब लिमिटिंग अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन होता है तब स्केलेटल मसल्स के अंदर भी lactic acid fermentation होता है। इस FERMENTATION के अंदर पायरुवेट जो है वो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होता है। पहले ग्लूकोज से पायरुवेट बनता है और एनएडी पॉजिटिव का रिडक्शन एनएडीएच में होता है, और जब पायरुवेट से लैक्टेट बनता है तो एनएडीएच का वापस ऑक्सीडेशन एनएडी पॉजिटिव होता है। तो यहाँ पर ये जो पायरुवेट है यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर का काम करता है। Lactic acid fermentation कहाँ कहाँ पर यूज़ होता है, मेन ये प्रिजर्वेशन में यूज़ होता है डेयरी प्रोडक्ट्स के, जहाँ पर योगर्ट बनता है, चीज़ बनता है। वेजिटेबल्स के प्रिजर्वेशन में जैसे सोअरक्रॉट ये कैबेज से बनता है, पिकल्स आपके और आपकी फर्मेंटेड मीट प्रोडक्ट्स जो बनती हैं उनमें lactic acid fermentation use किया जाता है। अब प्रोडक्ट के बेसिस पर lactic acid fermentation दो तरह का होता है। एक homolactic fermentation जिसमें मेनली लैक्टिक एसिड ही बनती है, ये हमारी स्केलेटल मसल सेल्स में होता है, एनिमल मसल सेल्स में, और ये लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस जो बैक्टीरिया है उनके अंदर होता है। उसमें क्या है, पायरुवेट से हम बनाते हैं लैक्टेट, एनएडीएच का ऑक्सीडेशन होगा एनएडी पॉजिटिव, यहाँ पर एनएडीएच जो है वो इलेक्ट्रॉन और हाइड्रोजन देगा। एंजाइम होता है लैक्टेट डिहाइड्रोजनेज। नेट रिएक्शन देखें तो एक ग्लूकोज का जो FERMENTATION होता है तो दो लैक्टेट मॉलिक्यूल बनेंगे और आपका दो एटीपी जनरेट होती है।
Heterolactic fermentation में आपका लैक्टेट के साथ साथ इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड भी बनता है और ये उन बैक्टीरिया में होता है जिसमें फॉस्फोकिटोलेज पाथवे चलता है ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म में। एग्जाम्पल देखें बैक्टीरिया का तो लैक्टोबैसिलस ब्रेविस और ल्यूकोनोस्टॉक मिसेंटेरॉइड्स में ये FERMENTATION चलता है। FERMENTATION देखें हम तो ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म होता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में, फिर सिक्स फॉस्फोग्लूकोनेट और फिर राइबुलोज फाइव फॉस्फेट, एक कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर रिलीज होती है। फिर राइबुलोज जो है दो कंपाउंड में टूटता है, एक दो कार्बन कंपाउंड एसिटाइल फॉस्फेट और दूसरा glyceraldehyde three phosphate. Glyceraldehyde three phosphate जो है पायरुवेट में कैटाबलाइज होता है और यहाँ पर दो एटीपी बनती है और फिर जो है पायरुवेट का रिडक्शन होता है लैक्टेट में। एसिटाइल फॉस्फेट से एसिटल्डिहाइड बनता है और एसिटल्डिहाइड का रिडक्शन होता है इथेनॉल में। तो इसमें एंड प्रोडक्ट लैक्टेट बनती है, इथेनॉल बनती है और सी ओ टू, और नेट प्रोडक्शन होता है एक एटीपी मॉलिक्यूल का। FERMENTATION में जो एनर्जी यील्ड होती है वो आपकी कम होती है compared to aerobic oxidation of the food. Thank you. This is all about fermentation of carbohydrates.